किसान भाइयों, सोनालिका ने 2023 में अपने प्रीमियम ट्रैक्टर टाइगर सीरीज के 55 DI में दो बड़े मेजर अपडेट करे हैं। उसी के चलते सोनालिका ने अपने टाइगर 55 में इंजन ही बदल दिया है। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल tractor tv पर। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सोनालिका के टाइगर सीरीज के 2023 के तीन सिलेंडर में न्यू लॉन्च Sonalika Tiger 55 DI के टॉर्क प्लस मॉडल की। किसान भाइयों, सोनालिका ने 2023 में अपने प्रीमियम ट्रैक्टर टाइगर सीरीज के 55 DI में दो बड़े मेजर अपडेट करे हैं। सोनालिका ने इस ट्रैक्टर को दो नए इंजन के साथ मार्केट में उतारा है, एक तीन सिलेंडर और एक चार सिलेंडर इंजन में, और ये दोनों ही इंजन नए हैं, जिसमें से ये तीन सिलेंडर वाला मॉडल मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब ऐसा क्यों करा है सोनालिका ने, इसे भी अपन समझने की कोशिश करेंगे विस्तार से आगे इस वीडियो में। और किसान भाइयों, इस वीडियो के लास्ट में tractortv.in से एक स्कोर या नंबर मिलेगा, जिससे आपको ये समझने में काफ़ी मदद मिलेगी कि ये ट्रैक्टर पीटीओ पावर, टॉर्क और लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में अपनी कैटेगरी में कितना बेहतर है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें आखिरी तक और जाने कितना स्कोर मिला है Sonalika Tiger 55 DI 3 को tractor TV 1 से। किसान भाइयों, B S four pollution norms की वजह से कंपनियां अपने 55 एच पी के ट्रैक्टर को वही टॉर्क के साथ 50 एच पी कैटेगरी में लाने को मजबूर हो गई हैं। उसी के चलते सोनालिका ने अपने टाइगर 55 में इंजन ही बदल दिया है। अब ये तीन सिलेंडर के नए दमदार इंजन के साथ आता है। सोनालिका का कहना है कि ये सबसे बड़ा इंजन है तीन सिलेंडर कैटेगरी में 50 एचपी कैटेगरी के ट्रैक्टरों के अंदर। तो चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर की। तो किसान भाइयों, Sonalika Tiger सोनालिका का नेक्स्ट जनरेशन ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर को मॉडर्न और नई तकनीक और न्यू जनरेशन को ध्यान में रखकर तैयार करा है सोनालिका ने इस ट्रैक्टर को। इस ट्रैक्टर में आपको हर वो चीज़ मिल जाएगी जिसे देखकर आपको फील होगा कि आप किसी मॉडर्न ट्रैक्टर को चला रहे हैं या देख रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के लुक्स, फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आपको। लुक्स की बात करें तो किसान भाइयों, सोनालिका ने इस ट्रैक्टर को यूरोपियन मार्केट के हिसाब से तैयार करा है। सबसे पहले तो aerodynamic type modern and round edge hood profile मिल जाती है इस ट्रैक्टर की। शानदार all new metallic blue colour के साथ डुअल बैरल हेडलैम्प मिलते हैं इस ट्रैक्टर में आपको क्रोम के साथ, जो काफ़ी प्रीमियम सा फील कराते हैं देखने में। उस पर सुपर डिलक्स डीआरएल का ट्रीटमेंट अलग से मिल जाता है, जिससे ये रात में भी काफ़ी अच्छा सा लुक देता है देखने में। वहीं हुड पर साइड में भी काफ़ी अच्छा क्रोम का ट्रीटमेंट मिल जाता है और वहीं टाइगर की बेजिंग भी थ्री में की गई है। ये पूरा सेटअप इस ट्रैक्टर को काफ़ी मॉडर्न और रिच लुक देता है देखने में। कहीं से भी काम धकाऊ वाला काम नहीं दिखता इस ट्रैक्टर में आपको। पर्सनली मेरी बात करूँ तो मुझे पसंद आया इस ट्रैक्टर का लुक देखने में। सबसे ज़्यादा मुझे इसका मेटेलिक कलर पसंद आया, काफ़ी प्रीमियम फील देता है ये कलर देखने में। चलो अब बात करते हैं इसके फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है सोनालिका ने अपने टाइगर के 2023 मॉडल में। तो सबसे पहले बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको पूरा मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसका लेआउट देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। इसमें आपको आरपीएम, फ्यूल गेज और टेम्परेचर एनालॉग स्टाइल में देखने को मिल जाता है। वहीं आवर्स बताने के लिए एक छोटी सी black and white digital strip देखने को मिल जाती है। इस ट्रैक्टर में आपको वहीं आपको अब इसमें पावरफुल डुअल बैरल हेडलैम्प के साथ कार लाइक कॉम्बिनेशन स्विच भी मिल जाता है, जिससे एक ही लीवर से आप ट्रैक्टर के headlight turn indicator upper dipper को बंद चालू कर सकते हो। चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर के स्टीयरिंग की। तो किसान भाइयों, यह है open centre hydrostatic dual acting में आने वाला manually operated by steering control wheel वाला पावर स्टीयरिंग सिस्टम। सीट और कंफर्ट की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है two way adjustable normal seat with two helical coil spring suspension और साथ में हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर डंपिंग कंट्रोल के लिए। और इसमें आपको फ्लैट प्लेटफॉर्म मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आपको। और इसकी सीट काफ़ी हाइट पर प्लेस है, जिससे ट्रैक्टर पर काफ़ी अच्छा कंट्रोल रहता है आपका और इंजन की डायरेक्ट हीट से भी आपको बचाती है। तो चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है इस ट्रैक्टर में सोनालिका ने। तो किसान भाइयों, यह है सोनालिका का पैंतीस सौ बत्तीस सीसी का वर्टिकल इनलाइन तीन cylinder four stroke liquid cooled naturally aspirated direct injection diesel engine, जिसमें फ्यूल जाता है इनलाइन फ्यूल इंजेक्शन पंप से और हवा के लिए dry type dual element air filter लगा हुआ है। और वहीं इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए फोर सर्कुलेशन ऑफ कूलेंट और वाटर कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है ओवरफ्लो रिजर्वर के साथ। और ये इंजन लगभग 2000 इंजन आरपीएम पर चलकर लगभग 50 एचपी की ताकत और लगभग 235 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है और वहीं जरूरत पड़ने पर ये इंजन लगभग 28% तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। गियरबॉक्स की बात करें तो किसान भाइयों, यह है 15 गियर वाला mechanically operated combination of constant mesh gearbox side shift gear lever के साथ 12 फॉरवर्ड 3 रिवर्स गियर स्पीड वाला गियरबॉक्स। वहीं इस गियरबॉक्स के गियर पैटर्न की बात करें तो इस गियरबॉक्स में आपको चार आगे के गियर की तीन तीन स्पीड मिलेगी और वहीं एक पीछे के गियर की तीन स्पीड मिलेगी। और इस गियर बॉक्स से आप इस ट्रैक्टर को सामने की तरफ लगभग तीन किलोमीटर प्रति घंटे से तो सैंतीस पॉइंट चार किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड तक चला सकते हैं और वहीं पीछे की तरफ लगभग चार किलोमीटर से तो सोलह किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से चला सकते हैं। वहीं क्लच की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको क्लच प्लेट की दो यूनिट मिलती है, dry friction pad and plate type clutch plate मिलती है। पहली पुश टाइप क्लच पेडल से ऑपरेट होगी जिससे ट्रैक्टर कंट्रोल होगा और दूसरी पीटीओ के लिए जिसे आप सीट के साइड में दिए गए लीवर से ऑपरेट कर सकते हैं। पीटीओ की बात करें तो किसान भाइयों, यह है छियालीस पॉइंट छः एचपी की इंडिपेंडेंट पीटीओ क्लच प्लेट के साथ आने वाली 540 plus multi speed plus reverse PTO. इसमें 540 स्पीड की लाइव पीटीओ जो लगभग 1750 इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है और वहीं 540 स्पीड की रिवर्स पीटीओ जो 1700 इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है। मल्टी स्पीड की बात करें तो इस ट्रैक्टर में पीटीओ की चार स्पीड और मिल जाती है मल्टी स्पीड पीटीओ में। हाइड्रोलिक की बात करें तो किसान भाइयों, यह है थ्री पॉइंट लिंकेज बाईस सौ के जी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली कैटेगरी वन और टू की five G exosensing hydraulic system, open centre live है DDC type, single acting three point top link और one thirty sensing point automatic draft and गहराई कंट्रोल वाली हाइड्रोलिक सिस्टम। बाकी आपको इस ट्रैक्टर में दो ऑक्सिलरी कंट्रोल वॉल भी मिल जाते हैं रिवर्सिबल प्लाऊ और ट्रॉली वगैरह के लिए। ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको mechanically operated push type brake pedal के साथ आइल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और वहीं हैंड ब्रेक इस ट्रैक्टर में आपको pawl and ratchet arrangement type मिलता है। टायर और एक्सल की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको आगे मिलते हैं सात पाँच सोलह आठ पी आर के tyre adjustable front heavy axle के साथ और वहीं पीछे सोलह नौ अट्ठाईस बारह पी आर के टायर के साथ bull gear and pinion unit type drive axle के साथ रियर ड्राइव एक्सल मिलता है। और इस ट्रैक्टर का वजन है लगभग तेईस 110 किलो, लंबाई है लगभग तेरह फुट तीन इंच, चौड़ाई है लगभग छः फुट पाँच इंच, ऊंचाई है लगभग आठ फुट तीन इंच, साइलेंसर तक व्हील बेस है लगभग सात फुट एक इंच और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट चार इंच। पैंसठ लीटर का डीजल टैंक है इस ट्रैक्टर का और लगभग ढाई से तो पाँच लीटर प्रति घंटे की एवरेज डीजल खपत है इस ट्रैक्टर की। ये डीजल खपत इस बात पर निर्भर करती है कि आप ट्रैक्टर को कहाँ चला रहे हो और किस चीज़ पर चला रहे हो और कैसे चला रहे हो। कीमत की बात करें तो लगभग 10 लाख में पड़ता है ये ट्रैक्टर मेरे यहाँ मध्य प्रदेश में और दो साल तक की वारंटी मिलती है इस ट्रैक्टर पर, जिसे आप पाँच साल तक बढ़वा भी सकते हो और पाँच हज़ार घंटे पर सर्विस इंटरवल है इस ट्रैक्टर का। अब बारी है tractor TV dot in के स्कोर की। तो Sonalika Tiger 55 Di three cylinder के टॉर्क को मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट, पीटीओ पावर को भी मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट, लिफ्टिंग कैपेसिटी को भी मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट अगर आप बाईस सौ के जी वाला मॉडल लेते हैं तो। और वहीं ओवरऑल इस ट्रैक्टर को स्कोर मिलता है tractor tv वन से सौ में से पंचानवे का। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर को tractor tv वन से स्कोर मिला है पंचानवे का इस ट्रैक्टर की कैटेगरी की तुलना में। और किसान भाइयों, ये नंबर हम आपकी सहूलियत के लिए निकालते हैं, ये कोई मापदंड नहीं है ट्रैक्टर को परखने का, ये नंबर हम हमारी निजी राय के आधार पर निकालते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। वहीं किसान भाइयों, इस स्कोर को निकालने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ती है, बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है, तब जाकर ये नंबर हम निकाल पाते हैं। तो किसान भाइयों, आप भी कमेंट करके बताएं कि पॉइंट या स्कोर वाला सिस्टम आपको कैसा लगा, कि आपको इससे कोई मदद मिली या फिर नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। कोई कमी हो तो सुझाव दें। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।